तो जैसा कि मासर मास्टर की लास्ट एपिसोड में हम लोगों ने देखा चैंग साव को यह एल्डर डांडाओ सुटी में घुमा रहा होता है तभी वह चैंग साव को लेकर अपने पैलेस के पास चला आता है और वह अपने पैलेस के दरवाजे को जैसे ही खोलता है तभी उस यसे व Weirdya को भी गुष्सा आ जाता है इन दोनों के बीच में फाइट छिर जाती है लेकिन अरड़र इस फाइट को हाचते दी रहात है चसे देखकर चैंहिए इस फाइट ने लता है और वह बहुत आसानी के साथ में वेर ने भी है कि जूओ फैमली इस पैलेस को छोड़ कर कहा गई है इस पर यह वोरियर बताने लगता है कि मुझे इस चीज़ के बारे में कुछ भी पता नहीं है और रही बात इस पैलेस की तो इसे मेरे दोस्तने मुझे दिया था जिसे सुनने के बाद इस एल्लर को बहुत ज्यादा क्या हुआ जिसकी विज़े से तुम लोगों की फैमली का रैंक इतना जादा नीचे गिर गया है इस बात को सुनकर यह थोड़ा सा स्वाफ होता है और अब आगे इस एपिसोड की सुरुवात में चैंक साव एल्लर को समझाने लगता है कि आप लोगों की फैमली के साथ जर कम चाहे है इसलिए आपको खुद को दोस्त देने की कोई भी जुरत नहीं है इस पर एल्लर बोलता है चैंक साव अभी तुमने जो कुछ भी बोला है मुझे भी उन सब चीजों के बाद में पता है लेकिन अभी हम लोगों को फिलाल के लिए मेडिसिन कींग के साथ मिले के सब्सक्राइब लगते है लेकिन तभी एक लड़की इन लोग के पास आ जाती है और वो बोलने लगती है आप लोग यहां से किस तरह की मेडिसिन को खरीदना चाहते हैं इस वर फर्स्ट अलर इस लड़की के सामने आते हैं बोलता है मुझे बेंडिसिन किंग से मिलना है क्या तुम मुझे चाह सकती हो जैसे सुनने के बाद यह लड़की थोड़ी से सौक होती है और लोगों को लेकर मेडिसिन के पास जाने लगती है इसके बाद हम लोगों को कुछ देर बात का टाइम दिखाया जाता है जहां पर यह लोग मेडिसिन किंग के रूम के बास आ गये होते हैं इस ची दूसरे एल्डर को यह लगी लेकर एक दूसरे कमरे में आ जाती है जहां पर एक ओल आदमी चैंग साव और इस एल्डर को इस देख रहा होता है लेकिन तभी हम लोगों को दिखाया जाता है जो कि फरनेस के अंदर में एक फिल को रिफाइन करने की कोसित कर रहा होता है जिसे देखकर यह लगी चैंग सा और एल्डर को बताने लगती है कि यह सेवेंड मेडिसिन किंग में से एक है और क्या मैं यहां पर आपकी और भी कोई मदद कर सकते हूं इस पर चैंग साब बोलता है मेरा दोस्त फिलार के लिए भी मेडिसिन किंग से बात करने के लिए गया है तब तक हम लोग इस जया पर घूमना चाते हैं और वो यह बोलकर इस जया को एक्स्प्लोर करने के लिए जाने लगता है लेकिन तब वह रुख जाता है और वो बोलता है यहां पर मेडिसिन किंग स्क्रेप फिल को रिफाइन करने की कोशिद कर रहा है जिससे चुनकर यह भी थोड़ा सा सौक होता है लेकिन तब हम लोगों को इस आदमे को दिखाया जाते है जो कि इस फिल को रिफाइन करने लगता है जिसे देखकर चैंक साब भी इस जया पर आ जाता है और वो इस अलकेमिस्ट को देखने के बाद बोलता है इसका लेवल से मैंने और यह यहां लगभग तयार होने ही वाला है तो तुम यहां पर कैसे बोलता है कि अलकेमिस्ट यहां पर अपने काम में विफल हो जाएगा इस पर चैंक साब टेलीपर्टी के थूरू इस ओल्ड आदमी को बताने लगता है कि अगर यह आदमी अपने इस काम में विफल हो गया तो क्या तुम एक साल के लिए मेरे साथ रहने के लिए तयार हो इस पर यह ओल्ड आदमी बोलता है तुम्हारे यह ओफर तो सच में अच्छा है लेकिन मैं तुम्हारे इस ओफर को एकसेप्ट नहीं कर सकता हूं जिसे सुनने के बाद चैंक साब लालज देते वे बोलता है अगर त पता है कि तुमने यहां पर अपने पावर को हाइट करकर रखा है लेकिन मैं इतना बता सकता हूं कि तुम्हारा लेवल एंपरर लेवल के एट लेवल पर है जिससे सुनने के बाद यह ओल्ड आदमी के बारे में और यह बहुत ही ज्यादा चौका देने वाली बात लादमी भी मदद कर सकता हूं जिससे सुनने के बाद यह ओल्ल आदमी थोड़ा सा सौक हो जाता है और अपने मूंगे इस चीज़ को फैंकते वे बोलता है आखिरकार तुम कौन हो इस पर चैंक साथ लगाने के लिए तयार हो और साथ ही मैं आपको यहां पर बहुत ज्यादा इंप पाउरफुल एडलर की मित्यु हो गई थी जिसके बादे में आपने तो जरू सुना होगा इस पर ओल्ल आदमी चैंक साओ का मजा गुडाते बोलता है मुझे तुम्हारी किसी भी बातों के उपर भरुसा नहीं है इस पर चैंक साओ बोलता है अगर तुम्हें मेरे उपर भ हो जाता है और वो बोलता है आखिर का इस लग्याने को बताने लगता है यह चीज अभी फिलाल के लिए इतनी ज्यादे इंपोर्टन नहीं है जितनी की आपकी बीमारी है क्योंकि अगर आपने अपना इलाज नहीं करवाए तो इसकी विज़े से आपकी मित्तियों भी हो सक आएंगे इस पर यह अपने मन में कुछ सोचने लगता है लेकिन तभी वह इस अलकेमिस्ट की देखने लगता है उसे भरोसा हो जाता है कि वह इस कॉम्पेशन को बहुत ही आसानी के साथ जीच जाएगा इसलिए वह चैंक साथ के साथ लगाने के लिए तैयार हो जाता है ज इसलिए जब तक कौन जीता है इस चीज का फैसला नहीं हो जाता है तर तक हम दोनों यहां पर सांते रहेंगे और बोजे बोलकर इस फानेस की ओर देखने लगता है और इसी के साथ हम लोगों का यह अपिसोड हो जाता है तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया प्रवाचिं झाल झाल